मनुष्य का जीवन बड़ा अद्भूत है इससे वो प्रेम करता है उसी के किसी ब्योहार विचेस के प्रति उसे एका एक घ्रणा हो जाती है और उसी से वो लड़ाई भी करने लगता है घ्रणा और प्रेम 24 घंटे तुम्हारी जिन्दगी के ऐसे चक्र हैं जिन में तुम और जिससे कुछ ज्यादा ही घ्रणा हो जाती है जिसका कोई ब्योहार ज्यादा ही अप्रितिकर हो जाता है आप कहते हैं उससे मुझे बहुत घ्रणा हो गई है और मैं आप से कहना चाहता हूँ घ्रणा आपको किससे होती है सड़क पर चलते हुए किसी अजनवी के प्रति तो नहीं होती, घिरड़ा उसी से ही होती है, जिससे आपका नाता है, जिससे आपका रिस्ता है, जिससे आपका संबंद है, जिससे आप किसी ना किसी रूप में जुड़े हुए हो, लेकिन आप देखो, जिससे आपका नाता है, जिससे आपका रिस्ता है, जिससे आप किसी न इससे तुम्हारा इतना गहरा रिश्था रहा है उसमें जलूर कोई न कोई अच्छाई होगी जिसकी करण तुम्हारा इतना रिष्था गहरा हुआ है अरे किसी से तुम्हारा लव अफेयर हुआ, प्रेम संबंद बना और कोई तो कोई प्रेम की तरंग रही होगी जिसके कारण लव अफेयर हुआ, जिसके कारण प्रेम संबंद बना, जिसके कारण तुम एक दूसरे के करीब आए और तुम्हारा करीब आना तुम्हें दामपत सुत्र में भी बांद देता है, तुम जीवन साथी बन जाते हो, बती बतनी के रूप में रहने लगते हो, लेगन कुछ घटना घट गई, अब इस्थती विपरीत हो गई, अब घरना का भाव पैदा हो गई, और तलाक की स्थती आ गई, और कहते हो, गुर्दयों, अब तो घ घरना हो गई, अब आप कहते हो, कि जब घरना हो गई, तो उससे उसकी अच्छी बाते याद कैसे करें, आरे मैं आप से कहता हूँ, वह सारी अच्छी बाते जो कभी तुमारे अनुभो में थी उसको लेकर, कभी कितने कहन प्रेम से उसने तुमारे को अपने सीने से लगाय होगा कभी तुमने महसूस किया होगा कि सारी दुनिया भी छूट जाए लेकिन इस्त्री या ये पुरुष मेरा जीवन साथी बन जाए और मुझे खुश नहीं चाहिए आखिर कुष्ट तो प्रेम की तरंगें आप दोनों के बीश में होंगी उन इस्थितियों को याद करो अपने और उसके साथ के जीवन के कुष्मात्पूर्ण अच्छाहियों को कुष्मात्पूर्ण प्रेम की परिस्थियों को जो अब तक रही हैं आप सूची बनाने बैठेंगे तो कम से कम पचीसों चीजे ऐसी होंगी जिसके लिए तुमारे प्राणों में उस जीवन साथ हुआ है तो प्रति प्रेम का वाव उम्डेंगा जो अब गया है तुम याद करो वह प्रेम की घटनाई उम्डेंगी और उन में से जो अच्छी से चार-पांच चीजें उन चार-पांच चीजों को लिख ड्लों कागश पर उनको लिखो और उन चार पांच अच्छाईयों को कागज़ पर लिखने के बाद सुबा दो पार साम तीन बार पढ़ो ज्यादा नहीं तुम 21 दिन उनको पढ़ो सुबा दो पार साम उसकी अच्छाईयों को मैं तुम्हें बचन देता हूँ कि इस दिन बीतने के पहले ही तुम पाओगे कि उसके जीवन की में जितनी प्रेम की तरंगें भरी हुई है वे सब जीवन तो हो जाएंगी और तुम उससे बात भी न करो खाली याद करो उनकी इन अच्छे अच्छी तरंगों को अच्छी अच्छी प्रेम की गटनों को एक दिन आएगा कि वो भागती हुई तुम्हारे पास आएगी तुम भागती हुई उसके पास चले जाओगे कि ग्रणा नहीं प्रेम चाहिए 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 अमारा दुरभाग्या है कि हम अच्छे अन्भों को दबा देते हैं और नकारात्मक अ स्कारात्मक अन्भुहों को धबा देते हैं लेकिन अगर तुम सकारात्मक अन्भुहों को लिख लिख कर याद करो, सुबह दो बार साम जादा नहीं एक बार दस मिनिट कर समय देगे पांच अच्छी चीज़ याद कर लो उनको लिख लो कागश पर और सुबह दो बार साम तीनों टाइम पढ़ो और उसका फोटो भी साथ में लगा लो एक मनुभाई ज्यानिक प्रियोग बता रहा हूं मैंने यह प्रियोग करके और करा के देखे हैं लोगों को जो संबंद टूट जाने वाले थे तलाक से जो संबंद एक दूसरे की जान ले-ले पर आमादा हो गए थे वे सारे संबंद भी फिर से जीवन्त हो गए और ने जीवन में वे दोनों लोग प्रमीस कर गए मैं तुम्हें इस मनोवज्यानिक प्रयोक के आधार पर एक महा सुत्र देता हूं, कि तुम्हारी जिंदगी में फूल भी हैं, कांटे भी हैं, तुम्हारे संबंधों में फूल भी हैं, कांटे भी हैं, अगर तुम कांटों कांटों की याद करोगे, तो जिन्दगी में जो थोड़े से फूल हैं वे भी कांटे बन जाएंगे और अगर तुम फूलों फूलों की याद करोगे तो जिन्दगी में तुम्हारे संबंदों में जो कांटे हैं वे भी धीरे धीरे फूल बन जाएंगे झाल झाल